आज हम लोग बात करेंगे StableHost के बारे में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं वेब होस्टिंग के रिव्यूज़ करता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं StableHost के बारे में। StableHost एक वेब होस्टिंग कंपनी है। इसको मैं यहाँ पर काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, तो आज मैं आपको इसका डिटेल्ड review दूंगा, क्या ये आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, क्या इसके प्रोज है, क्या इसके कॉन्स हैं और क्या इसके ऑल्टरनेटिव्स में हमारे पास कुछ अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल हैं कि नहीं। स्टेबल होस्टिंग यहाँ पर आती है मेस ग्रुप के अंदर। मेस ग्रुप के अंदर काफ़ी और भी यहाँ पर वेब होस्टिंग कंपनीज आती हैं, जैसे कि ई आई जी ग्रुप था, न्यू फोल्ड डिजिटल ग्रुप है, उसी तरीके से यहाँ पर मेस ग्रुप भी है। इनके अंदर भी यहाँ पर काफ़ी सारी कंपनीज आती है, जिसमें से StableHost है, वेबसाइट 24 है एंड ये जितनी भी आपको सारी कंपनीज दिख रही है ये सब मिस ग्रुप के अंदर ही यहाँ पर आती है। जैसे ही यहाँ पर हम लोग लॉगिन करते हैं हमें कुछ यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देता है। जो भी आप लोगों ने प्लान लिया हुआ है उसको यहाँ से हम लोग एक्सेस कर सकते हैं या फिर सर्विस पे जाके एक्सेस कर सकते हैं। तो जो मेरे पास यहाँ पे प्लान है वो है अनलिमिटेड प्रो वाला, और जैसे ही यहाँ पर मैं सर्विस पे आता हूँ मुझे यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है। ये रहा मेरा अनलिमिटेड प्रो वाला प्लान, एनुअली है और काफ़ी दिनों से मैं यहाँ पर इसको टेस्ट कर रहा हूँ। एंड then जैसे ही हम लोग उस पर क्लिक करते हैं हमें कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है यहाँ पर। एंड अगर यहाँ से आपको सी पैनल पे जाना है तो log in to C panel करूँगा मैं, तो यहाँ पर ये मुझे सी पैनल के ऊपर रीडायरेक्ट कर देगा, लॉग इन कर देगा। जो मेरे पास यहाँ पे प्लान है वो है इसका ये प्रो वाला शेयर्ड होस्टिंग प्लान है ये। एंड यहाँ पर मैंने अपनी वेबसाइट के लिए ओशन डब्ल्यू पी थीम का यूज़ किया है, एलिमेंटोर बेस्ड ये वेबसाइट है, जिम टेम्पलेट का यूज़ है और कैशे प्लगइन के लिए यहाँ पर मैंने लाइट speed कैशे प्लगइन का यूज़ किया है डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स के ऊपर। और जो मेरे सर्वर्स हैं वो है यूएस में। सर्वर रिस्पॉन्स टाइम की बात करूं तो मुझे यूएस में यहाँ पर अच्छा सर्वर रिस्पॉन्स टाइम मिला है। india आते आते तक इसका सर्वर रिस्पॉन्स टाइम थोड़ा बढ़ जाता है। स्पीड्स की बात करूं तो जब मैंने यहाँ पर न्यूयॉर्क से यहाँ पे speed टेस्ट किया तो मेरी वेबसाइट यहाँ पर अच्छी खासी speed पे लोड हुई है, 1.32 सेकेंड्स, it is good. लेकिन जब मैंने यहाँ पे india से किया तो 4.75 सेकेंड्स या फिर 5 सेकेंड्स, तो india के लिए अच्छी नहीं है, लेकिन अगर आपकी यूएस ऑडियंस है तो यहाँ पर आपको अच्छी स्पीड देखने को मिल जाएगी। uptime की बात करूं तो यहाँ पर मैं इसका uptime चेक कर रहा हूँ पिछले 94 डेज से, और जो इसका uptime रहा है अभी तक का वो काफ़ी अच्छा है, 99.99% के ऊपर है पिछले 94 डेज से। एंड पिछले 30 डेज में भी इसका uptime 99.99% के ऊपर ही है। और जो इसमें मैक्सिमम डाउन टाइम रहा है, लॉन्गेस्ट इंसिडेंट, वो है सिर्फ 5 मिनट्स का, और जो टोटल डाउन टाइम है वो है 7 मिनट्स का। तो इसका uptime काफ़ी अच्छा रहा है मेरे एक्सपीरियंस में। एंड यहाँ पर मैं uptime अपने वेबसाइट के ऊपर रेगुलरली अपडेट करता रहूँगा, तो अगर आपको लेटेस्ट uptime इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग जाके डिटेल्ड review उसका नीचे पढ़ सकते हैं। अब अगर यहाँ पर मैं इसके लोड टेस्ट की बात करूँ तो यहाँ पर मैंने 50 वर्चुअल यूज़र्स भेजे देखने के लिए कि ये कैसे यहाँ पे लोड हैंडल कर पाएंगे। तो अच्छी बात यह है कि यहाँ पर कोई भी एच टी टी पी फेलियर नहीं हुआ है, कोई भी यहाँ पे रिक्वेस्ट कोई एकदम से स्पाइक नहीं हुआ है। लेकिन जो इसका एवरेज रिस्पॉन्स टाइम था वो मुझे यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा लगा है, कंसिडरिंग मैं यहाँ पे यूएस से ही वर्चुअल यूज़र्स भेज रहा हूँ और इसका एवरेज रिस्पॉन्स टाइम 240 एम एस है, So that's not good. Data centers की बात करूँ तो यहाँ पर आपको US, Netherlands, Sweden, Singapore, Spain, Germany में डेटा सेंटर्स इनके देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पे कुछ क्लस्टर्ड है, कुछ नॉर्मल है, कुछ क्लाउड है। क्या होते हैं क्लस्टर्ड होस्टिंग, वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। ये इन्होंने एक नया कॉन्सेप्ट लेके आए हैं ये लोग। एंड then और यहाँ पर जो लाइट स्पीड सर्वर्स है वो हर डेटा सेंटर पे अवेलेबल नहीं है, जैसे यूएस पे है, नीदरलैंड्स में है, लेकिन स्वीडन में जाओगे तो फिर आपको अपाचे लेना पड़ेगा। सिंगापुर पे यहाँ पे दोनों ऑप्शंस अवेलेबल हैं, स्पेन में अपाचे है, जर्मनी में भी अपाचे है। नाउ इनकी ऑफरिंग यहाँ पर ठीक है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि बिगनर यहाँ पर कंफ्यूज हो सकता है कि कौन सा सर्वर लें, क्या है क्लस्टर्ड, क्या नहीं है, कौन से लाइट स्पीड है, कौन से अपाचे हैं। शायद से यहाँ पे ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट होगा। अब यहाँ पर क्लस्टर्ड वेब होस्टिंग क्या है? क्लस्टर्ड वेब होस्टिंग में यहाँ पे 50 डिफरेंट सर्वर्स पे आपकी वेबसाइट का जो डेटा है उसको रखा जाएगा। तो मान लो अगर किसी एक सर्वर में यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, या फिर एक हार्ड डिस्क में प्रॉब्लम आ रही है, या फिर रिसोर्सेज ज़्यादा कंज्यूम हो रही है, तो फिर वो दूसरे सर्वर पे यहाँ पे शिफ्ट कर देगा, इनका ऐसा यहाँ पर कहना है। तो इसका कॉन्सेप्ट यहाँ पर अच्छा है और इसीलिए यहाँ पर आपको uptime भी कंपैरेटिवली अच्छा देखने को मिलता है। अब अगर डोमेन नेम की बात करूं तो यहाँ पर आपको एक साल का फ्री डोमेन नेम मिल जाएगा। कोई भी टेम्परेरी डोमेन नेम या फिर प्रीव्यू यूआरएल आपकी वेबसाइट के लिए हमें नहीं मिलता है। एसएसएल में यहाँ पर फ्री एसएसएल मिल जाएगा। बैकअप्स की बात करूँ तो यहाँ पर इन्होंने सीधे मेंशन करके रखा है कि we strongly encourage you to backup your site on your servers locally and not rely on our backup methods. मतलब आप हमारे पे भरोसा मत रखो, आप बैकअप अपने एंड पर क्रिएट करके रखो। इतने अच्छे से इन्होंने यहाँ पर बोर्ड पे लिख के रखा है। यहाँ पर आपको 14 डेज़ तक का बैकअप मिल जाता है, इसको यहाँ पर एक्सेस किया जा सकता है आर वन सॉफ्ट के थ्रू। और जब यहाँ पर मैंने इसको एक्सेस करने की कोशिश करी तो फिर ये मुझे यहाँ पर इस तरीके का एरर दिखा रहा था एंड then यहाँ पर मैं अपने बैकअप्स को एक्सेस नहीं कर पा रहा था। तो इनका जो बैकअप सिस्टम है वो मुझे यहाँ पर कुछ खास पसंद नहीं आया है। सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पर इनका जो नॉलेज बेस है वो काफ़ी अच्छा है, लेकिन जब मैं लाइव चैट सपोर्ट के ऊपर आता हूँ तो वो मुझे काफ़ी स्लो मिला। It took around ten to fifteen minutes reply करने के लिए एंड then उनसे वापस वो कन्वर्सेशन कंटिन्यू भी कर रहा हूँ तो भी मुझे बार बार उनको क्वेश्चन मार्क लिख के भेजना है कि भाई मुझे रिप्लाई करो, मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूँ, आपके रिप्लाई का इंतज़ार कर रहा हूँ। उसके बाद मुझे वहाँ से रिप्लाई आता है। तो रिप्लाई काफ़ी स्लो थे एंड जो इनके सपोर्ट रिप्रेजेंटेटिव्स थे वो भी मुझे यहाँ पर कुछ खास अच्छे नहीं लगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने उनसे पूछा कि प्रीव्यू कैसे करूँ मैं वेबसाइट को, प्रीव्यू यूआरएल कैसे मैं जनरेट करूँ, तो वो सीधे यहाँ पर मुझे एक आर्टिकल के ऊपर रिडायरेक्ट कर देते कि ये वाला आर्टिकल जाके पढ़ लो। उसके बाद मैंने कहा कि क्या कोई उसको ईजी तरीका है कुछ जनरेट करने का, तो कहते हैं कि ये वाली वेबसाइट पे जाके जनरेट कर लो। अब क्या करना है, कैसे करना है वो तो बता दो, या फिर एटलीस्ट आप कुछ तो अपने एंड से एफर्ट करो, सिर्फ वन वर्ड आंसर दे करके या फिर आर्टिकल का लिंक दे करके, दैट्स इट. एंड देन यहाँ पर फिर मैंने उनसे पूछा कि कौन सा कैशे प्लगइन का मुझे यूज़ करना चाहिए, तो उन्होंने मुझे कहा कि आप यहाँ पर डब्ल्यू थ्री टोटल कैशे का यूज़ कर लो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर फिर मैंने पूछा कि क्या वो लाइट स्पीड सर्वर्स है, अगर क्योंकि लाइट स्पीड सर्वर्स है तो यहाँ पे लाइट स्पीड कैशे प्लगइन का यूज़ होना चाहिए बाय डिफ़ॉल्ट। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट तो यहाँ पर कोई प्लगइन इंस्टॉल ही नहीं था, कोई कैशे प्लगइन मेरे पास इंस्टॉल ही नहीं था, और शायद से ये इनके सपोर्ट रिप्रेजेंटेटिव को भी नहीं पता था कि लाइट स्पीड सर्वर्स हैं, तो light speed cache plugin by default usually install रहता है, नहीं है तो पहली रिकमेंडेशन उसकी आती है। सो सपोर्ट यहाँ पर मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया है। अब अगर यहाँ पर मैं इसके इनोड काउंट की बात करूँ तो मेरे प्लान पर यहाँ पर two lakh fifty thousand inode count है। नाउ इससे पहले मैं प्राइसिंग के ऊपर आऊँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि StableHost ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। जो भी मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ वो मेरी खुद की पर्सनल ओपिनियन है based on my test. And अगर आप लोग यहाँ पे मेरे नीचे दिए गए लिंक से जाके परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। तो अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हैं मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। Thank you. अब अगर यहाँ पर मैं इसके प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो ये स्टार्ट होता है dollar one point seven five per month से एंड ये जो मेरे पास यहाँ पे प्लान है dollar four point five six per month वाला, यहाँ पर एट प्रेजेंट फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है। मुझे नहीं पता ये कब तक चलेगा। जैसे मैं यहाँ पे ऑर्डर नाउ पे क्लिक करता हूँ कुछ इस तरीके का यहाँ पे इंटरफेस आ जाता है। मैं यहाँ पर एक डोमेन नेम डाल देता हूँ। देन यहाँ पर आपके पास ऑप्शंस आ जाते हैं। अगर तीन साल के लिए लेंगे तो हमें यहाँ पे सबसे ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा। अगर हम लोग यहाँ पे कम टाइम के लिए लेंगे तो फिर आपकी प्राइस यहाँ पर थोड़ी इंक्रीज़ हो जाएगी। एंड देन होस्टिंग लोकेशंस में हमारे पास ये सारे ऑप्शंस हैं। उसके बाद पेमेंट ऑप्शंस की बात करूँ तो क्रेडिट कार्ड और पेपाल का यहाँ पर ऑप्शन है। refund policy की बात करूँ तो यहाँ पर 45 डेज़ की refund policy आपको मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी है। माइग्रेशन की बात करूँ तो एक फ्री माइग्रेशन आपको देखने को मिल जाता है। साइट बिल्डर की बात करूँ तो यहाँ पर आपको साइट बिल्डर मिल जाएगा। बेस किट का यहाँ पे साइट बिल्डर है, it is good. CDN की बात करूँ तो यहाँ पर सीडीएन का कोई ऑप्शन नहीं है एट प्रेजेंट। अब इससे पहले मैं यहाँ पर प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बताऊँ, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप जरूर दे दीजिएगा। अब अगर यहाँ पर मैं इसके कुछ प्रोज की बात करूँ तो इसका यहाँ पर uptime काफ़ी अच्छा था क्योंकि क्लस्टर्ड होस्टिंग का यूज़ हुआ है तो इसकी वजह से यहाँ पर uptime थोड़ा अच्छा आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। लोड मैनेजमेंट भी इनका अच्छा है, speed भी यहाँ पर आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाती है यूएस के लिए। प्राइसिंग इसकी अफोर्डेबल है, साइट बिल्डर भी इनका अच्छा है और 45 डेज़ की यहाँ पर आपको refund policy भी देखने को मिल जाती है। अब अगर मैं इसके कुछ कॉन्स की बात करूँ तो जो इसका सपोर्ट है वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। सपोर्ट यहाँ पर इम्प्रूव किया जा सकता है। बैकअप मैनेजमेंट सिस्टम इसका मुझे कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं लगा है और बिगनर्स के लिए भी ये इतना ईजी नहीं है यूज़ करना, काफ़ी कंफ्यूजिंग टर्म्स का यूज़ किया गया है यहाँ पर, कंफ्यूजिंग इंटरफेस है इसका थोड़ा बहुत, तो बिगनर्स के लिए इतना ईजी नहीं है इसको यहाँ पर यूज़ करना। सो, क्या ये आपको लेना चाहिए? इन माई एक्सपीरियंस ये थोड़ी सी एवरेज होस्टिंग लगी है मुझे, मतलब ठीक है, लेकिन इसमें कुछ मुझे ऐसा नहीं मिला कि मैं इसको स्पेसिफिकली रिकमेंड कर सकूं कि आप लोग ये वाली ही होस्टिंग लो या फिर एक स्पेसिफिक केस सिनेरियो के लिए मैं आपको ये वाली होस्टिंग रिकमेंड कर सकूं, ऐसा कोई मुझे यहाँ पे रीज़न नहीं मिला है। एक रीज़न है कि क्लस्टर्ड होस्टिंग है यहाँ पर, तो uptime यहाँ पर आपको थोड़ा अच्छा मिलेगा। तो अगर आपको यूएस में वेबसाइट चाहिए, uptime अच्छा चाहिए तो देख सकते हो इसके ऊपर। लेकिन हमारे पास और भी काफ़ी अच्छे ऑप्शंस हैं, होस्टिंगर है, केमी क्लाउड है, फास्ट कॉमेट है, होस्ट अरमाडा भी एक अच्छा ऑप्शन है, तो उन सब की तरफ भी आप लोग देख सकते हो। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.